दोस्तों आज किस वीडियो में हम बताएंगे आप Atlantis Exchange के लोगों को आइकन को होम स्क्रीन पर कैसे ले के आ सकते हैं क्योंकि अगर हम ब्राउजर में लिंक को टाइप करते हैं तो आप काफी प्राबलम होती है बार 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 ब्राउजर को उबन करना होता है लिंक को कोपी कर लॉग इन करना होता है तो इन साइस समस्याओं को देखते हुए हम्ने आपके लिए विशेज वीडियो बनाया है थाकि आप इसको होम स्क्रीन पर लेकर आ सको और होम स्क्रीन से ही डारेक्ट इसको लॉग इन कर सको तो आई दुस्रों हम वीडियो की लागे बढ़ते हैं step by step आपको बदाते ही कि आप Atlantis Exchange को अपने home screen पर कैसे aid कर सकते हैं पर open करने के लिए सब सब पहले तो जो Atlantis Exchange की हमारी link है उस link को हमको Google Chrome में login करना है Google Chrome में login करने के बाद आपको यहां पर triple dot दिखाए दे रहा है आपको इन triple dot के उपर आपको क्लिक करना है तो हम इसको यहां पर नीचे लिस्ट ओपन होती है लिस्ट ओपन होती है तो आपको यहां पर option दिखाए दे रहा है add to home screen add to home screen के उपर आपको क्लिक कर लेना है जैसे आप इसको add to home screen पर क्लिक करते है तो आपको Atlantis Exchange का जो आइकन है यह आपको डेक्टॉप पर इसा बना हुआ नजर आने लग जाएंगा जैसे कि हम आपको बताते हैं यहां पर हमाँ पास यह प्रेस करने के आपको simply यहां पर आपना email आईडी यह जैसे कि आप इसमें लोग इन करते थे उसी परका से आपको यहां पर email आदी लोग इन करना है पास्फ़र डालना है इसका साइन इन करना है तो आप इसली यहां से साइन इन कर सकते हैं उम्मीद करते हैं दोस्तों यह वीडियो जान करें आप करके बताईएगा अगर आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूले बेल नोटिफिकेशन को ओन कीजिए और इस चैनल को सब सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि जब भी एक्स्टेंज लिस्ट होता है तो आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से सबसे पहले जान कर भी पहुचे और आप इसमें ज्यादा से ज्यादा बेनेफिट टूठा सके थैंक्स पर ज्वाइनिक बने गए इस टॉक बिजिन से कर दो आप